हमने न सुनी होगी जाते जाते तुमने आवास तुदी होगी हर वक्त यही है गम उस वक्त कहा थे हम कहा तुम चले गए चीटी न कोई संदेज जाने वो कौन सदेज जहां तुम चले गए यह हमारे लिए प्रेड़ना के खिशा होते हैं ऐसे वक्ति धर्टी पर कभी कभार पैला हुआ करते हैं जो अपने लिए नहीं समाज के लिए बहुत कुछ करके जाते हैं उन्हीं में हासी की स्पावन भापर बाओ की छोरी लाल जी जिनके बारे में मुझसे पूरो पूरी डिटेल में बताया गया और हासी शहर उनके बारे में बाखुबी जानता है कि किस तरह से उनका जीवन विशेश तोर पे शिक्षन संस्थाओं के प्रती धार्विक संस्थाओं के प्रती समर्पित रहा आज हम जिस कॉलेज में बैठे हैं कि एस्टी महीला महाविध्याले रुपी एक पोधे को उन्होंने लगाया और आज वो पोधा बड़ा हो करके एक वट व्रिक्ष बन गया और अपनी छाया के नीचे आज उसकी छाया में हमें फकर है इस बात का कि हमारी बच्चियां शिक्षा करहन कर रही हैं और ये बच्चियां इस कॉलेज में शिक्षा करहन करके काफी दूर दूर तक इस कॉलेज का नाम इस इलागे का नाम और अपने माबाब का नाम रोशन में कर रही हैं हमारे लिए बहुत बड़े फखर की बात है और यह पोदा लगाया बाव की शौरी लाज जी गोए हो यह हमारे लिए कितने सोभागे की बात है अगर हम बीस-तीस साल पीछे जिले जाएं तो कॉलिक कहीं कहीं हुआ हमारा सोभागे रहा कि हांसी शहर में लड़कों का कॉलिक तो बात में बना मगर लड़कियों का कॉलिक पहले बना जबकी होता यह था को एजुकेशन कॉलिक बनते हैं मगर बावजी की सोच देखिए कि अगर कन्या शिक्षा करहन करेगी तो दो घरों का सुधार होता और लड़के तो कहीं भी शिक्षा करहन कर सकते हैं वो अपने गाउं से अपने घर से 20 किलोमेटर 30 किलोमेटर 50 किलोमेटर दूर भी देवे जाएंगे तो कोई विश्य फरक नहीं पड़ता मगर वो समय ऐसा था जब लोग लड़कियों को घर से बाहर भेजना पसंद नहीं करते थे उस समय में बाउजी ने स्वामी कनेशानंग जी के आशिरवाद से इस कोलेज की नीव रखी और हमारा सोभागे रहा कि इस इलाजे की लड़कियों को पढ़ने के लिए बहुत अच्छी संस्था मिली स्वामें नस्तक होते हुए उनकी पुन्ने सिथी पर हम उनको शरदा सुमनर पिटकर रहे इसकत में साथ आंसी के विजायक है विनोश बैना और SD महीला कॉलेज में बतोर मुक्य दिति आयते बहुत पुराना कॉलेज है जब कॉलेज चोटे शहरों में तो होते ही नहीं थे उस समय का कालेज है और आज हम जिस function में आये थे जिस कारिय कर्म में आये थे वो बाव किशोवरी लाल जी जिनों ने इस college की नीम रखवाई स्वामी गनेशा नंजी माराज के उससे तो आज उस college में मैं आया बाव किशोवरी लाल जी की पुननेती थी पर तो वैसे तो मैं अक्सर college में आता रहता हूं और यहां की जो भी जरूरते होती हैं यह मुझे बताते रहते हैं और मैं अभी हर सम्भव प्रियास करता हूं कि यहां क्योंकि हमारी बच्चीयों का college है और कहते हैं कि बेटी का पढ़ना बहुत शिक्षित होना बहुत जरूरी होता है तो इसलिए मैं विशेश ध्यान भी रखता हूं कि इस college में किसी चीज की कमी ना रहे तो आज भी जो इन्होंने बताया कि जिस चीज की जरूरत है तो निश्ची तोर पे चाहे वो लाइब क करवाएंगे आज इनकी विशेश बात थी कि जैसे यहां पार्क में कोई बेंच बगारा बच्चों के लिए नहीं है बैठने बैठने के लिए जब इनका रेस्ट का पीरियद होता है तो बच्चे इदर उदर घूमते ना रहे हैं आराम से बैठ जाएं तो हमारे साथ नग बनना है उसका भी हम जल्दी काम शुरू करवा रहे हैं और रही बात कोई लाइव वाइब की बात है तो उसका जो एस्टिमेट वेस्टिमेट बनवाएंगे तो निश्टित रूप से हम सरकार से इनकी पूरती करवाएंगे एक सवाल और भी था कि जागरूक लोगी चाहते हैं कि हांसी में कोई यूनीवेश्टि का स्कोप या कोई और कोलीजिस के स्कोप एजुकेशन को ले के इनकी रहते हैं को टेक्निकल कोलीज्श कुछ भी रहे तो आपसे उमीद के दूए रहे होती है मैं शहर की हर उमीद पे खरा उतरने का पूरा प्रियास करूँगा मेरी सबसे बड़ी उमीद है हांसी जिला बने और जब जिला बन जाएगा तो यहां किसी चीज की कमी नहीं रहेगी बहुत पर शुक्रिया बात करने के लिए थे विनुद बैना और कह रहे हैं कि जिला बनेगा तो तो तमाम फैसलेटीज हांसी में अपने आप या जाएंगी आपके कमेंट नीचे जरूर लिखिए इस दी मैला कॉलेज के परधान इंजिनियर वासुदेव गोईल भी मेरे साथ हैं को साथ आज आपके पिताग की पुने तिखिए उन्हों नहीं कॉलेज की नीव रखी थी इसके साथ ही और कोई नया संकल पलिया कॉलेज में कुछ नया कुछ कर पचास साल हो गए हैं तो प कि कमेरे बहुत प्राणे हो गए यह मोडिफाई करने का सपना है कि समय के साथ में जो वैसे तो कई साल पहले में ओफर हुई थी डिम डिनस्टी बनाने के लिए भी नहीं हमारे पास जो जंगा है वो लिम्टेड है डिम डिनस्टी अमनी बना पाए इसको अगर कोई जबीन मिल जाए साथ लगती कहीं तो दीम डिनस्टी बनाने में भी इस कोलिज के अपास स्ताफ मिला कि आपका ख्वाब है कि डीम डिनस्टी तो एच्टी महिला कुलिज बनी सकता है बन सकता था लेकिन साथरों कमी से अमनी बना पाए इसको अज वहरा वोका पड़ेगा तो हम को तो कर दिया जाए भी आपका मैं सुन रहा था मनसे वाशन तो क्या कुछ आपके पास प्लैनिंग है मेरे पास प्लैनिंग यही है क्योंकि बिना पॉलिटीकल उसके अपलिफ्टमेंट के जैना कोलिज ग्रॉथ में आ सकता बैना साब का जो है ना मिरे पर पूरा आसिरवाद ह है जो भी समझ्चाएं होंगी और मैं क्योंकि जो कोलिज की मेंग्रॉथ होती है और आकेडिमिक्स में मैंने वेना साब को का कि परदान जी को करें यहां रेगुदर फैकलिटी हर्याना सरकार ने बारा सेंक्सेंट की हैं पहले उनको फिल अप करें और वह पोस्टे फिल अ हो जाती है तो निकट भाविश्टे में नेक होती है जिसके ताहित किसी भी क्वालिटी एजिकेसंस का परामिटर ताहि होता है और उसको हम फुल करेंगे जो रूसा की तरह ग्रांट आती है राष्टी उस तरह सिक्षा भियान के ताहित और भी काफी रस्ते हमारे पास जाते हैं क्योंकि आज कल मोडरन टेक्नोलोजी की जरूरत है आपको बता दूँ वाइफाई और इंट्रकनेक्टिट जैने लैफ जैना वह बड़ी रिक्वाइर्मेंट और इसके लिए फंडिंग की जरूरत है और भेहना साब में मुझे अशे और क्राइए कि आपको गॉल जूबली चल रही है को लिसकी और जेनल सेक्टरी इस वक्त में साथ है अंकूर गोईल गोईल साब गोड़न जूबली है वाइफाई और तमाम चीज़ेंगी और नई चीज़ें क्या हो सकते हैं जूरत हो गई है लेक्ट्रोनिक साधन की हम चाहते हैं सब बच्चों को नई परिशद चेर्मेंट परतिनी दी हैं और आज इन्होंने वाइदा किया है कि स्कॉलिज को काफी सारे जो बैंचीज की डिमांड थी वो पूरी हो जाएगी कब तक हो जाएगी इनकी जल्द जो बैंचीज की और लाइटों की जो डिमांड रखे क्वेर मैंट हैं स्कॉलिज की जो चात्राओं को बैठने में सुवीदा होती है ताकि सुवीदा मिल जाए तो अभी विदायक जी से और हमने बैठके बात कि है कि जल्द इसके को लिजगी जो डिमांड है बैंचीज की और लाइटों को हम जल्द पूरी करेंगे शुक्रिया और उमीद करते हैं कि नए अधिसर्टिक मुलोग बन रहा है इसका भी शिला नियास उद्गाटन जो खुछ भी वियाना साब की वज़े से ही हो रहा है जब पहले एमले सीप्यस थे जब इन्होंने इसके लिए साड़े बाईस लाख रुपे ग्रांट रिक्वेंट की थी तो पतर लाख रुपे ग्र साब से उमीद है यह कहना चाहिए उन्होंने शुरुवात की थी और उसको अमली जामाबी अब रोट ब्याना असी के मेले उन पर इनका विस्वास है कि वह पढ़ाएंगे पढ़ाएंगे मौनिका बीए सेकेंड रोल नंबर कि पूजा बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेनी मुसकान बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेन नंदिनी बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेन याशु बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेन पूनम बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेन पूनम बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेन पूजा देवी बीए सेकेंड रोल नंबर त्वेन Monica, D.A. 2nd, roll No. 95 Pooja, D.A. 2nd, roll No. 97 D.A. 2nd, roll No. 113 Pooja, D.A. 2nd, roll No. 125 Nisha, D.A. 2nd, roll No. 126 Manju, BA 2nd, 131 रोल नबर, Priya, BA 2nd, BA 2nd, रोल नबर, 135, Shushila, BA 2nd, रोल नबर, 138, Roma, BA 2nd, रोल नबर, 143, Anju, BA 2nd, रोल नबर, 146, Priti, BA 2nd, रोल नबर, 169, Rekha, BA 2nd, रोल नबर, 171, Monica, BA 2nd, 169, Frenchüs你说 double் regelर, 169, Rekha, BA 2nd, 169, Rekha, BA 2nd, 3136, Rekha, BA 23. झाल झाल